शायद ही कोई ऐसी भारतिय रोसोई होगी जिसमें तेजपत्र का परियोग खाना बनाने में ना होता हो इसका पौधा पुराने समय से भायत में उगाय जाता रहा है लेकिन इसके गुणों को देखते हुए अब इसे अंदेशों में भी उगाय जाने लगा है हरी पत्यों के लावा इसकी सुखी पत्यां का भी खूब इस्तमाल होता है घास फूस के सेड़ी का ये पौधा पुराना होने पर छोटे पेड़ का रूप ले लेता है वैसे इसे गमले में भी उगाये जा सकता है लेकिन आज मैं इसके सुखे पत्यों को जलाने से होने वाले चमातकारिक और चौकाने वाले फायदे के बारे में बताने जा रहा हूँ वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो इसलिए इसके अन और शदिये गुरों के संब्ध में अपने अगले वीडियो में बताऊंगा तेज पत्यों को जलाने के फायदे सुनकर आप हैलान रह जाएंगे हमारा अच्छा या बरा वेवार हमारे आज़ पास के वातावरन पर निर्भर करता है हमारे आज़ पास के सुगंद अद्वा दुर्गंद हमारे वेवार को प्रभावित करती है हमारे आसपास की नकारात्मक औरजा हमारे अच्छे बेवार को बुरे बेवार में तब्दिल कर देती है आज मैं आपको बताओंगा प्लाचीन कासे चले आ रहे है नकारात्मक वायू के प्रिभाव को कम करने का अजुख नुकसा तेज पत्ते को जलाने से आपके बेवार में हैरानी चनक परवत्वन आ जाएगा तेजपत्य को जलाने से निकलने वाला धुआ आपके आसपास के वातावरन को कुछ इस तरह से बदल देगा कि आपका और आपके आसपास के लोगों का मिजाज खुशनमा हो जाएगा अपने घर अत्वा घर के आज़ पास तेज पत्ते को जलाएं और फिर इसका जारू देखें निश्य ही कमाल हो जाएगा जो आपको दिखाई पड़ेगा रात को अच्छी नीच सोना बहुत जरूरी होता है आपको किसी तरह का कोई तनाव ना हो आपका मन शान्त हो आपको शकून हो आपको कोई चिंता नहो अमोमन ऐसा होता नहीं है दिन भर आप दफ्तर में रहें या घर के कामर में उल्जे रहें तनाव हो ही जाता है यह तनाव आपको रात में सोने नहीं देता ये तनाव आपको मांसी रूप से परिशान करता रहता है और सारी रूप से भी नुक्षान पहुंचाता है अगर आप छोटी सी कोशिस करें तो तनाव को मिल्टों में दूर कर सकते हैं इसके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं बस सिर्फ एक पत्ता तेज पत्ते का जलाना है रात को सोने से पहले सिर्फ पांच मिनिट के लिए एक पत्ता तेज पत्ते का जला दीजिए आपका तनाव दूर हो जाएगा तेज़ पत्रे को जलाने से उससे निकलने वाले खुश्बू पूरे कमने में भर जाएगी यहां तक कि कमने का माहौल भी सुकून भरा हो जाएगा आपको अपने अंदर भी सुकून महसूस होगा और आपका तनाव शूमंतर हो जाएगा आपको जाएगा झाल